बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, Asalamualakium. Welcome to my channel Gallery the food by Rehma. aaj main आपके साथ शेयर करूंगी aloo और Chicken k Kabab की recipe, जिन्हें हम बनाएंगे तीन से चार Chizon से। और ये देखिए जी, ज़रा मैं आपको चेक करवाऊँ कि आज ज़बरदस्त हमारे aloo और Chicken k Kabab तैयार हुए हैं। और माशाल्लाह से आप ट्राई करें इस रेसिपी को, बहुत अच्छा आप लोगों को टेस्ट मिलेगा इसका। तो chale aye aloo और Chicken k Kabab बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है। यहाँ पे उबले हुए aloo हैं मेरे पास हाफ़ के जी और shred chicken है यहाँ मेरे पास एक payali, और इसकी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है। मेरे चैनल पे जाएं और इस रेसिपी को सर्च करें। और इसी के साथ मसालों में हमें जो चीज़ें चाहिए, namak है मेरे पास एक चाय का चम्मच और kali mirch powder एक चाय का चम्मच। और यहाँ पे namak और mirch की मिकदार आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। anda हमें चाहिए kabab फ्राई करने के लिए हस्बे ज़रूरत। Kabab banana shuro krte hain। उबले हुए aloo में सबसे पहले ऐड करेंगे shred की हुई chicken को। Chicken ऐड करने के बाद इसमें जाएगी kali mirch और namak। और यहाँ पे दोनों चीज़ों को ऐड करने के बाद अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मैश कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे। और ये लीजिए अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे मैंने सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद अब यहाँ पे kabab banana shuro krte hain। तो यहाँ पे aloo और chicken का थोड़ा सा मसाला लेंगे और इसे एक बाल की शेप में लाएंगे इस तरह से करके। ये देखिए जी, अब दूसरे हाथ की मदद से इसे हथेली पे रख के हल्का सा प्रेस करेंगे इस तरह से, और साइडों से इस तरह से हम किनारों को फोल्ड करते जाएंगे और गुलाई में लेते आएंगे और इसी तरह अपने kabab को तैयार कर लेंगे। यहाँ पे एक दफ़ा दोबारा से बनाएंगे। Aloo और chicken का मसाला लेंगे और kabab अगर आप बड़ा बनाना चाहते हैं तो थोड़ा ज़्यादा मसाला ले लें, अगर छोटा बनाना चाहते हैं तो थोड़ा कम मसाला ले लें। दोनों हाथों की मदद से इस तरह से इसे राउंड शेप में लाएंगे, एक बाल की शेप में। और शेप में लाने के बाद इसे दूसरे हाथ की मदद से प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद अंगूठे की मदद से इस तरह से इसे गुलाई में ले आएंगे। और देखें जी क्या ज़बरदस्त हमारा kabab रेडी है। अब यहाँ पे इसे करेंगे एक साइड पे और प्लेट में रखते जाएंगे kabab को। और ये देखें जी यहाँ पे इसी तरह बाकी के सारे kababों को भी रेडी कर लेंगे। और यहाँ पे ज़रा नज़दीक से मैं आपको दिखाऊँ। और यहाँ पे देखें kabab हमारे रेडी हो चुके हैं। अब करेंगे इन्हें एक साइड पे और सामने लाएंगे anda को। Anda को तोड़ेंगे और इसे जस्ट सिंपल बीट कर लेंगे किसी भी कांटे या चम्मच की मदद से। और इसमें कोई किसी किस्म का namak या black pepper नहीं जाएगी। अब हम kabab को कैसे फ्राई करेंगे, एक kabab उठाएंगे, इसे anda में इस तरह से दोनों साइडों से अच्छी तरह से कोट करेंगे।
यहाँ तवे को गरम करेंगे और गर्म करने के बाद इसके ऊपर जाएगा हाफ़ कप ऑयल का और ऑयल को हम बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे, हल्का सा इसे गर्म करेंगे और फिर कबाब को ऐड करेंगे इसके ऊपर। और ये गए जी इसके ऊपर सारे कबाब। और आंच आपने जो है वो दरमियानी रखनी है, बहुत तेज़ आंच नहीं करेंगे वरना कबाब जल जाएंगे। जो पहले ऐड किए हैं वो जल जाएंगे और जो बाद में ऐड किए हैं उनको अच्छा कलर आएगा। और हमें कबाबों को इक्वल कलर देना है। और यहाँ पे देखें जी इस तरह का हमें कलर चाहिए। इसी तरह दूसरे कबाबों की साइड भी चेंज कर लेंगे। और ये ले जी माशाल्लाह से ये देखिए कबाब हमारे पक चुके हैं। दूसरी साइड से भी सेम इसी तरह पकाएंगे। और ये ले जी दूसरी साइड से भी पक चुके हैं। सेम यही कलर देंगे सब कबाबों को। और अब यहाँ पे इसे निकालेंगे एक सेपरेट प्लेट में। और ये ले जी सारे कबाब हमारे तैयार हैं। इसी तरह हम बाकी के सारे कबाबों को तैयार कर लेंगे। और अब मैं इन्हें करूँगी डिश आउट। और ये ले जी मैंने आपके साथ शेयर की कम मसालों से और झटपट तैयार होने वाले चिकन और आलू के कबाब की रेसिपी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिए ताकि मेरी हर नई आने वाली रेसिपी आप तक पहुंच सके। और मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और इसकी डिटेल मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसी के साथ इजाज़त चाहेंगे, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।